One, two, three, come on!
Come on. Welcome to EduKativ.
Hello students, welcome to my YouTube channel जिसका नाम है EduKativ और आज हम पढ़ने वाले हैं सिक्स क्लास की साइंस का chapter six changes around us हमारे चारों ओर के परिवर्तन। बच्चों, इससे पहले हम अपने चैनल पे फाइव चैप्टर तक कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो चैप्टर नहीं पढ़े हैं, उनकी वीडियोस नहीं देखी हैं तो उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वहाँ से आप उन सभी चैप्टर्स को पढ़ सकते हैं। तो चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। changes around us, जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, इस चैप्टर में हम अपने चारों तरफ होने वाले भिन्न प्रकार के परिवर्तनों के बारे में पढ़ेंगे। तो देखते हैं चैप्टर में क्या दिया हुआ है। What a fun would it be if you suddenly get some magical powers to change things around you. तो आपको कितना मज़ा आए अगर आपके पास अचानक से कुछ ऐसी जादू शक्ति आ जाए जिससे कि आप अपने आसपास की चीज़ों को चेंज कर सकें, उनमें कुछ बदलाव कर सकें। What are the things you would want to change? तो आप अपने आसपास की कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें चेंज करना चाहेंगे? हैं कुछ ऐसी चीज़ें आपकी नज़र में जिनको आप बदलना चाहते हैं? तो कौन सी हैं ऐसी चीज़ें, बताइए ज़रा। We do not have magical powers, लेकिन हमारे पास तो कुछ ऐसी जादुई शक्तियाँ नहीं हैं। ऑफ कोर्स, बिल्कुल हमारे पास जादुई शक्तियाँ नहीं हैं। But we can still change a few things around us, perhaps many things. लेकिन हम अपने आसपास की कुछ चीज़ों को चेंज कर सकते हैं और यहाँ तक कि बहुत सी ऐसी चीज़ें जिनको हम चेंज कर सकते हैं। Can you list a few things you can change around you with no magic involve? तो क्या आपके पास कुछ ऐसी चीज़ों की लिस्ट है जिनको आप अपने आसपास में चेंज करना चाहते हैं बिना किसी मैजिक पावर को इन्वॉल्व किए हुए? Many changes are taking place around us on their own. हमारे आसपास अपने आप ही कुछ ऐसे चेंज होते रहते हैं जो कि अपने आप होते हैं, हमें उनको करना नहीं पड़ता। इन द फील्ड्स, जैसे कि खेतों में, the crops changes from time to time. जो खेतों में जो फसलें होती हैं वो समय के साथ साथ चेंज होती रहती हैं, परिवर्तित होती रहती हैं। मान लीजिए आज खेत में जो आपने उगाई हैं पौधे, वो आज छोटे हैं, फिर बड़े हो जाएंगे, फिर उनकी कटाई हो जाएगी, इस तरह फिर दूसरी फसल उगा दी जाएगी। तो इस तरह से उसमें चेंज होते रहते हैं।
Sometimes leave fall from trees और कभी कभी आपने देखा होगा कि जो पत्तियां हैं वो पेड़ों से गिरती हैं। गिरते देखा होगा आपने पत्तियों को कि वो अपने आप बिना किसी के तोड़े ही पेड़ों से नीचे गिरती रहती हैं। Changes colour and dry out उनका कलर चेंज होता है और वो सूख भी जाती हैं। The flowers bloom and then wither away और जो फूल होते हैं वो खिलते हैं और कुछ टाइम के बाद मुरझा जाते हैं। Are any changes happening in your body तो क्या आपकी बॉडी में, आपके शरीर में भी कुछ चेंज होते हैं? क्या आपके शरीर में भी कुछ परिवर्तन होते हैं? Your nails grow आपके जो नेल्स हैं, नाखून हैं, वो बढ़ते हैं। Your hair grow और जो आपके बाल हैं वो भी क्या होते हैं? बढ़ते हैं बिना किसी आपकी मदद के। You grow taller and your weight increase as you grow और आपकी जो लंबाई है वो भी बढ़ती है और आपका जो वेट है, वजन है, वो भी जब आप ग्रो करते हैं तो वो भी बढ़ने लगता है। Did you realize earlier that so many change are taking place around you all the time? तो यहाँ आपने देखा कि हमारे चारों तरफ ऐसे बहुत सारे चेंज हैं जो हर टाइम पे होते रहते हैं। Can some of changes be group together? तो क्या इनमें से कुछ ऐसे परिवर्तन हैं जिनको आप एक साथ समूह में बांट सकते हैं? How can we group various changes? तो हम इन परिवर्तनों को ग्रुप में कैसे बांट सकते हैं, उनको कैसे ग्रुप में बांटेंगे? It might help if you find some similarities between them. तो अगर हमें उनमें कुछ समानता नज़र आए तो ये हमारे लिए कुछ हेल्पफुल हो सकता है कि जो भी चेंज हमें एक जैसी समानता वाले नज़र आएंगे उनको हम एक ग्रुप में रख सकते हैं और दूसरों को दूसरे ग्रुप में रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है हमें next topic, can all changes always be reverse? तो क्या जितने भी चेंज होते हैं, परिवर्तन होते हैं, वो हमेशा रिवर्स हो सकते हैं? क्या दोबारा उन्हें उसी रूप में लाया जा सकता है? इसके लिए देखते हैं हम यहाँ पे एक activity. Activity 1, take a balloon and blow it. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एक बैलून लेना है और उसको फुलाना है, उसमें हवा भरनी है। यहाँ देखिए जो ये गर्ल है ये बैलून को फुला रही है, इसी तरह से आपको बैलून को फुलाना है। Take care that it does not burst, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि ये फूटना नहीं चाहिए, ये बर्स्ट नहीं होना चाहिए। The shape and size of the balloon have change. तो जब आप इसको फुलाते हैं, इसमें हवा भरते हैं, तो क्या होता है, जो बैलून की शेप है और जो साइज है वो दोनों ही क्या होते हैं, चेंज होते हैं, परिवर्तित होते हैं। जैसा कि आपको फिगर में दिख भी रहे हैं यहाँ पे कि जैसे जैसे ये लड़की बैलून को फुला रही है, इसके शेप और साइज चेंज हो गए हैं। Now let the air escape the balloon. और अब आपको क्या करना है, इसकी आपको धीरे धीरे हवा निकालनी है दोबारा से।
अब हमारे लिए फिर से एक एक्टिविटी दी हुई है। Activity 2, take a piece of paper and fold it as shown in figure 6.2। तो यहाँ पर आपको एक पेपर लेना है और इसको फोल्ड करना है। You have change the sheet of paper into a toy aeroplane. तो आपको इस पेपर को किसमें चेंज करना है? इससे आपको एक पेपर वाली एरोप्लेन बनानी है। You may lots of fun in flying this aeroplane. तो जब आप इसको बनाएंगे और इसको उड़ाएंगे तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। Once you are tired of it, unfold the paper again. और जब आप इसको उड़ा उड़ा के थक जाएं तो दोबारा इसको अनफोल्ड कर लीजिए, पेपर को सीधा कर लीजिए, तो आपको दोबारा अपना पेपर वापस मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे दी हुई है हमें फिगर 6.2, जिसमें कि एक टॉय एरोप्लेन बना के दिखाया हुआ है जो कि पेपर से बना हुआ है। अब है एक्टिविटी 3। तो इसमें क्या करना है देखते हैं। Take some dough and make a ball. तो यहाँ पर आपको कुछ आटा लेना है गूंथा हुआ और उसकी बॉल बनानी है। Try to roll out a roti. और उसके बाद आप इसको बेल कर रोटी बनाएंगे इसकी, जैसे कि फिगर 6.3 में दिखाया भी हुआ है। ये आटे से यहाँ पे रोटी बनाई गई है। Maybe you are not happy with its shape and wish to change it back into a ball of dough again. तो मान लीजिए कि आप, हो सकता है जो आपने रोटी बनाई है इसके शेप से सेटिस्फाई नहीं है और आप चाहते हैं कि इस शेप को दोबारा चेंज करूं और दोबारा से एक राउंड शेप की रोटी बनाऊं मैं, क्योंकि मेरी रोटी ठीक से नहीं बनी है। तो आप क्या करेंगे, दोबारा इसको क्या करेंगे, रोल करेंगे और दोबारा ये डो में कन्वर्ट हो जाएगी, इसका दोबारा डो बना लेंगे। Now think about the three changes you observe in activity 1, 2 and 3. तो आपने जो ये तीन एक्टिविटी की, इनमें जो चेंजेस हुए उनके बारे में अब आप ज़रा सोचिए। What do they have in common? तो इन सब में क्या कॉमन था, इन सब में ऐसा क्या था जो सभी में समान था। Was it possible to get a balloon back to its original shape and size? तो क्या ये पॉसिबल था कि जो बैलून था उसमें से हवा निकालने के बाद दोबारा से उसको उसका जो शेप और साइज़ था उसका ओरिजिनल उसमें वापस लाया जा सके? Was the shape of paper same as before and after making an aeroplane? और जो आपने एरोप्लेन बनाया था पेपर का, तो दोबारा आपने इसको अनफोल्ड किया तो उसकी जो शेप थी और साइज़ था क्या वो सेम ही था जैसा कि पहले था? Was it possible to get back the ball of dough again? और जब आपने रोटी बनाई तो उसको दोबारा फोल्ड करके रोल करके जब दोबारा डो में बदला तो क्या वो सेम ही था जैसे कि पहले था? What do you conclude? तो आप इनसे क्या निष्कर्ष निकालते हैं? In which of three activities is it possible to get back to the material with which we started our activity? तो इन सभी तीनों की तीनों एक्टिविटी में ये पॉसिबल था क्या जिस जो आपने मटेरियल पहले लिया था उसी को आपने वापस पुनः प्राप्त कर लिया? If the answer is yes, अगर आपका आंसर हाँ है, it means that the changes occurring in this activity can be reverse. और अगर आपका आंसर हाँ में है तो इसका मतलब ये है कि जो चेंज इन एक्टिविटीज़ में हुए हैं उनको रिवर्स किया जा सकता है। Now let us repeat the same activities with a difference. और अब ऐसा करते हैं कि इन सभी एक्टिविटीज़ को कुछ डिफरेंस के साथ, कुछ अंतर के साथ फिर से रिपीट करते हैं। देखिए यहाँ दी हुई activity 4, take the same balloon which you use in activity 1। तो यहाँ पर आपको वही बैलून लेना है जो आपने एक्टिविटी 1 में लिया था। Blow it to its full size and tie its mouth with a string tightly. इस बार भी आपको क्या करना है, इसको फुलाना है, इसके फुल साइज तक जितना ही फूल सकता है उसको फुलाना है और फिर इसके माउथ को आपको धागे से बांधना है। Prick it with the pointed tip of your pencil. और अब इसको क्या करना है, अपनी एक पेंसिल की नुकीली जो नोक होती है उसको इससे चुबाना है। ओप्स इट बस्ट, अरे ये तो फूट गया। अब है activity 5, take the same piece of paper which you use in activity 2। और अब आपको क्या करना है इस एक्टिविटी में, आपको वही सेम पेपर लेना है जो आपने एक्टिविटी 2 में यूज़ किया था एरोप्लेन बनाने के लिए। Draw an aeroplane on it and cut along its outline. तो आपको इस पर क्या करना है, इस बार आपको एरोप्लेन बनानी नहीं है बल्कि एरोप्लेन इस पर ड्रॉ करनी है, जैसा कि फिगर 6.4 में दिखाया गया है। और फिर इसकी आउटलाइन से इसको कट करनी है, तो आपकी जो एरोप्लेन है इस तरह से बन जाएगी। अब है activity 6, roll out a roti from the ball of dough again and bake it on a tawa. तो आपको अब क्या करना है, आपको रोटी बनानी है, रोटी बेलनी है डो से और उसको तवे पे सेकनी भी है, जैसे कि 6.5 फिगर में दिखाया हुआ है। Suppose you are asked the same 3 questions which you answered after activity 3। तो मान लीजिए आपसे वही 3 क्वेश्चन फिर से पूछे जाएं जो कि आपसे एक्टिविटी 3 के बाद पूछे गए थे। What would you your answer be now? तो आपके अब इस समय क्या आंसर होंगे? We see that the changes which have occurred in the activity 4, 5 and 6 can not be reverse. तो हमने देखा कि जो एक्टिविटी 4, 5 और 6 में चेंज थे हम उनको रिवर्स नहीं कर सकते, उनको वापस उसी अवस्था में नहीं ला सकते। You use a pencil and a eraser. तो आप बच्चों पेंसिल और जो रबड़ है वो तो यूज़ करते ही होंगे।
विद रिपीटेड यूज़, और बार बार में अगर उनका यूज़ करते जाएं करते जाएं तो क्या होगा? Their shape and size change. उनकी जो शेप है, आकार है, और जो उनका साइज है वो दोनों क्या होंगे? चेंज हो जाएंगे, बदल जाएंगे। Can we reverse this change? तो क्या आप इस चेंज को रिवर्स कर सकते हैं, पुनः उनके आकार में बदल सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं बदल सकते हैं। You must have seen a potter working on his wheel. आपने किसी जो कुम्हार होता है उसको ज़रूर देखा होगा कि वो अपने चाक पे क्या करता रहता है, पोटर घड़े बनाता रहता है। He shape a lump of clay into a pot. और जो उसके पास जो क्ले होती है, मिट्टी होती है, वो उनसे क्या करता है, शेप चेंज करके पोट बनाता है। Can this change be reverse? तो क्या इस परिवर्तन को रिवर्स कर सकते हैं, पुनः प्राप्त कर सकते हैं क्या हम उन्हीं वस्तुओं को? He then bake the pot in an oven. और उसके बाद ये इन पोट को क्या करता है, घड़ों को पकाता है। Now can this change be reverse? तो क्या अब हम इन चेंजेस को रिवर्स कर सकते हैं? Some common changes are given in table 6.1। तो कुछ जो सामान्यतः जो चेंज होते हैं उनको टेबल 6.1 में दिया हुआ है। Which of these changes do you think can be reverse? तो इनमें से कौन से ऐसे चेंज हैं जिनके बारे में आप सोचते हैं कि उनको रिवर्स किया जा सकता है? We find that one way we can group change is to see if they can be reverse. तो हम ये पाते हैं क्या एक तरीका ये भी है चीज़ों को ग्रुप करने का, जो चेंजेस हैं इनको ग्रुप करने का, कि अगर ये हमें दिखते हैं कि रिवर्स हो सकते हैं तो हम इनको एक ग्रुप में रख सकते हैं। तो यहाँ दी हुई है टेबल 6.1 जिसमें कुछ कॉमन चेंजेस दिखाए गए हैं और उसके सामने जो कॉलम है उसमें लिखा है कैन बी रिवर्स। तो क्या उनको चेंज किया जा सकता है? अगर हाँ तो आप लिखिए येस और नहीं तो लिखिए नो। तो इस टेबल को आपको करना है पूरा, क्योंकि ये आपके लिए आज का है होमवर्क। तो इसको पूरा कीजिए। और आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिए, जिससे कि आपके सभी चैप्टर आप तक टाइम पे पहुंच पाएँ और आपका कोई भी चैप्टर छूटे ना। और लास्ट में बस यही कहूँगी, घर पे रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.
One, two, three, come on!
Come on, come on.